नमस्कार दोस्तों एक बर फिर आपका अपने यूट्व चैनल में स्वागत है दोस्तों सबसे पहले जैफीचर मेकर और जैरादेशाम दोस्तों सभी को पता है कि कोर्ट में केस के आज सुनवाई थी और उस शुनवाई में जो रजल्ट आया वो उसके बारे में बात करेंग दोस्तो कल भी तारिक थी आज भी तारिक थी और कल भी सुनवाई हुई थी आज भी सुनवाई हुई थी आज भी सुनवाई हुई तो कल तो कोट ने एक केस को तो खारिज कर दिया था उसके बार आज की सुनवाई है उसके बारे में मैं डिसीजन बताना जा रहा हूं दोस्त हम हैं दोस्तो जीसा की पहले भी होता आ आए सेम वह हुआ कि तारीक पे तारीक तारीक आप कोई ने फिर से नेक्स्ट डेट डिसाइड करें 8 अक्तूबर आज पांस है और तीन दिन बाद 8 अक्तूबर को फिर से सुनवाई होगी उस में क्या पता decision आए दोस्तों अब CMDC रादेशाम जी को लगबग 25 दिन से उपर होने वाड़े और जो court में court के तुरू या सवधान के तुरू लिखा होता है वो लगबग एक महीने का time होता है एक महीने के अंदर अंदर उसकी कारवाई करनी लगबग जरूरी होती है या तो उनकी सुनवाई पूरी कीजिए या फिर उनको बैल दीजिए तो दोस्तों 8 अक्तुबर को हम यह अशा करते हैं कि 8 अक्तुबर को उनों उने बैल मिले और वो जल से चल वापिस आए एक दोस्तों दूसरी ख़री सुनने में आई है कि तिलंगाना कोर्ट के बाहर आज कुछ हाता पाई हुई है उसके बारे में अभी तक फाइनल रिपोर्ट नहीं है फाइनल उसके बारे में हम कुछ नहीं कह सकते है कि जब भी हमारे पास फाइनल रिपोर्ट आएगी हम आपने बना के रखा है उसके लिए हम सुक्र गुजार है और कंपनी के जितने भी डिस्ट्यूबुटर है वो कंपनी के साथ है इसके लिए सुक्र गुजार है दोस्तों अगर आप कंपनी की स्लामति चाहते हैं तो शांती बनाए रखें निकट भुश्य में जल्द ही CMDC सब्सक्राइब के आदमी हैं और अभी तक जितनी भी शिकायते हैं यह तीनी शिकायते तीनी कोट केस हुए और इससे लगबग 40,000,000 लोग जुड़े हुए और तीन कोट केस यह कोई माइन निन रखते 40,000,000 लोग उनके पीछे लगे हुए यह सबसे बड़ी बात है तो द सबस्टाइब के दो झाल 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 झाल